आज जाग गया मेरे अंदर का एक Makeupartist, तो मैंने ये लुक क्रिएट किया है। तो मैं आप लोगों को सिखाऊं Step by step कैसे makeup करना है ये। तो सबसे पहले मैंने इसके फेस को अच्छे से क्लीन कर लिया था, पहले मैंने फेस वॉश करा दिया था। उसके बाद इस पर ये मैं लगा रही हूँ मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र ये देखो यहाँ पे मस्ती कर रही हैं। मेरी मॉडल की स्किन ड्राई है, मैं आपको बता देती हूँ। तो मैंने क्रीम बेस्ड मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है। आप अपने मॉडल के स्किन टाइप के अकॉर्डिंग ही मॉइस्चराइज़र यूज़ करना। तो मैंने उसको अच्छे से पूरी स्किन पे इवनली स्प्रेड कर दिया है, कहीं से भी स्किन ड्राई या वो पैची अजीब सी ना रहे, नहीं तो बाद में makeup निकलने के चांसेस हैं। उसके बाद मैंने आई बेस लगाया है। ये मैंने इनसाइड की पैलेट यूज़ की है। ये पैलेट अफोर्डेबल भी है और इसमें सारे शेड्स होते हैं कंसीलर के, जिसमें जो भी फे, आपके फेस पे प्रॉब्लम हो आप उसको उसके अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हो। Then मैंने यहाँ स्मॉल ब्यूटी ब्लेंडर लिया और उससे पूरा आई बेस पे अच्छे से स्प्रेड कर दिया है, इसे ब्लेंड कर दिया। ब्लेंड करने के बाद मैंने उसे लॉक कर दिया है ताकि उस पर क्रीज लाइंस ना पड़े। आईज़ ओपन करते ही उस पर लाइंस आ जाती हैं। Then मैं एक आई शेडो बेस उठाऊंगी, जो भी मुझे कलर शेड देना है। मैंने यहाँ पे ब्राउन शेड दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे कुछ पिंक शेड डालते हुए उसको अच्छे से ब्लेंड कर दूंगी और ये हाथ से मैं थोड़ा सा ग्लिटर स्पार्कल लगा रही थी। उसके बाद ये बोन्स हाईलाइट कर रही थी, आईब्रो बोन्स जो यहाँ पे होती हैं उन्हें हाईलाइट करने के लिए हम यूज़ करते हैं ग्लिटर, वो यूज़ कर रही थी। Then मैंने यहाँ पे प्राइमर यूज़ किया है क्योंकि ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारे makeup का। इससे हमारे पोर्स जो होते हैं, जिनके पोर्स वो फिल हो जाते हैं और काफ़ी स्मूथ टेक्सचर आता है हमारे makeup में। Then ये मैंने सेकंड प्राइमर यूज़ किया है, ये स्विस ब्यूटी का जो ग्लो वाला, जो इसमें ग्लो स्पार्कल्स होते हैं वो वाला यूज़ किया है। फिर यहाँ पे मैंने उस अपने मॉडल के स्किन टोन को मैच करते हुए शे, फाउंडेशन शेड बनाया, क्योंकि मुझे इसे बहुत ज़्यादा फेयर नहीं करना था, वरना makeup ग्रे भी हो सकता था। बट जो स्किन टोन है उसकी ब्यूटी को उसी में इन्हेंस किया है। Then यहाँ पे हाईलाइट किया है कंसीलर से। मेरी मॉडल हंस रही थी, बोल रही थी कि मुझे भूत बना दिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे पाउडर से अच्छे से बेस को लॉक कर दिया है ताकि कहीं से भी, और जो जो भी एक्स्ट्रा पाउडर था उसे डस्ट ऑफ कर दिया है। उसके बाद फिर मैंने उसे बोला स्माइल, और मैंने उसके फेस पे लगाया है ब्लश। थोड़ा नोज़ पे भी लगाऊंगी, थोड़ा चिन पे भी लगाऊंगी और प्रॉपर जहाँ जहाँ लगता है ब्लश मैंने लगा दिया है। Then ये रहा हमारा लुक। यहाँ पर मैंने उसकी आई लैशेज़ भी लगा दी हैं, आई पे ब्लेंडिंग कर दी है, लिपस्टिक भी लगा दी है, ये सारे काम मैंने कर दिए। और ये है हमारा फाइनल लुक। तो आप मुझे बता देना, मैंने बाकी का शूट नहीं किया था, अदरवाइज़ मैं आपको दिखाती। तो आप अगर बोलोगे कमेंट सेक्शन में तो मैं प्रॉपर वीडियो बना दूंगी इसके ऊपर, नेक्स्ट कोई भी लुक क्रिएट करके। और ये है उसका प्रॉपर लुक। आप कमेंट करके बताना कि कैसा लुक है, आपको कैसा लगा। Thank you.